आजकल क्राइम करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनके पास पैसा और पावर है, क्योंकि ऐसे लोग अपने पैसे और पावर के दम पर किसी को भी खरीद लेते हैं। यहाँ तक कि पूरा एडमिनिस्ट्रेशन भी ऐसे लोगों का साथ देने में जुट जाता है, जिसकी वजह से मासूम लोगों को न्याय नहीं मिल पाता। या तो उन्हें ज़िंदगी भर न्याय की आस में बैठना पड़ता है, या फिर सब कुछ भूलकर ऐसे ही अपनी ज़िंदगी जीनी पड़ती है। ऐसे ही साल 2022 में एक 19 साल की लड़की का ऐसा हाल किया गया कि उसके बचपन से देखे हुए सपने, उसका गोल, उसकी ज़िंदगी सब कुछ एक झटके में ख़त्म हो गई। ये केस है एक पावरफुल दिग्गज नेता और एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली का। तो आखिर क्या है पूरा मामला, चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। Hey everyone, welcome back to the another video. I am Bhawna and you are watching Bhawna Clips. Uttarakhand के पौड़ी गढ़वाल इलाके में एक दूर दराज पिछड़ा हुआ गांव है श्रीकोट। इस गांव में एक लड़की रहती थी जिसका नाम था ankita bhandari. इसके बचपन से ही बड़े-बड़े ख्वाब थे, सपने थे। वो बचपन से ही बड़ी होशियार और समझदार लड़की थी। इसका सपना था होटल मैनेजमेंट की फील्ड में काम करना, पर ये एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती थी, इसलिए इसके पास पढ़ाई के लिए ज़्यादा सोर्स भी नहीं थे। ankita ने ट्वेल्थ तो पास कर ली, लेकिन अब बात ये थी कि आगे क्या किया जाए। ankita को बिल्कुल क्लियर था कि उसको होटल मैनेजमेंट का कोर्स करना है, इसलिए ankita के माँ-बाप ने उसको होटल मैनेजमेंट का एक कोर्स करा दिया। पर बदकिस्मती से इसी दौरान देश में कोरोना शुरू हो गया और सब कुछ ठप पड़ गया। School, college, university, institute, hotel, दुकान वगैरह हर जगह वर्क फ्रॉम होम शुरू हो गया। ऑनलाइन क्लासेस होने लगी। उत्तराखंड में भी सब कुछ ठप पड़ गया था। लॉकडाउन तो चल ही रहा था और इसी में जैसे तैसे ankita ने अपना होटल मैनेजमेंट का कोर्स कंप्लीट किया। 2021-22 तक आते आते धीरे धीरे जब कोविड का असर थोड़ा कम होने लगा तो ज़िंदगी पटरी पर आने लगी। होटल खुलने लगे, स्कूल वगैरह भी शुरू होने लगे। इसी में ankita ने सोचा कि कोर्स तो कंप्लीट हो ही गया है, तो क्यों ना कहीं दूर जाने से पहले यहीं कहीं आसपास के छोटे-मोटे होटल में काम कर लिया जाए, ताकि उसे थोड़ा एक्सपीरियंस भी हो जाए, जिसके बाद किसी बड़े होटल में आसानी से जॉब भी मिल जाएगी। इसी बारे में वो अपने दोस्तों से और जान पहचान के लोगों से बातें किया करती थी। तभी किसी जान पहचान के आदमी ने उसे बताया कि ऋषिकेश से करीब 8 किलोमीटर दूर एक रिजॉर्ट है, वनंतरा रिजॉर्ट। यहाँ पर एक रिसेप्शनिस्ट की जॉब खाली है। ये रिजॉर्ट कई किलोमीटर दूर किसी जंगल में था। उसने ankita से बोला कि अगर तुम चाहो तो यहाँ जॉब के लिए अप्लाई कर सकती हो। ये रिजॉर्ट पुलकित आर्य नाम के एक आदमी का था, जिसके फादर एक ताकतवर दिग्गज बीजेपी नेता विनोद आर्य थे, जो एक पूर्व राज्य मंत्री भी थे। साल 2017 में इस रिजॉर्ट की नींव रखी गई थी और 2018 तक ये बनकर तैयार हो गया था। इसके बाद से यहाँ पर गेस्ट आने लगे। 18 अगस्त 2022 तक ankita यहाँ आई, इसका इंटरव्यू वगैरह लिया गया और रिसेप्शनिस्ट की पोस्ट पर इसको सिलेक्ट कर लिया गया।
जिसके बाद ankita यहाँ पर खुशी खुशी जॉब करने लगी। ये ankita की पहली जॉब थी और अपने सपने की ओर पहला कदम। ये रिजॉर्ट ankita के घर से करीब डेढ़ सौ किलोमीटर दूर था। पहाड़ी इलाके में रास्ते जोखिम भरे होते हैं। इतने लंबे रास्ते तय करने में कई घंटे बीत जाते हैं और ऊपर से ankita की ड्यूटी सुबह से ही थी, इसलिए रोज़ रोज़ इतना ट्रैवल नहीं हो पाता था। सैलरी भी इतनी नहीं थी कि रोज़ रोज़ बस का टिकट खरीद सके, इसलिए ankita इस रिजॉर्ट के कमरे में ही रहने लगी। जॉब को करीब एक महीना बीत गया। 18 सितंबर 2022 की दोपहर तीन बजे उस रिजॉर्ट के किसी स्टाफ मेंबर ने आखिरी बार ankita को देखा था। वो बहुत गुस्से में थी क्योंकि रिजॉर्ट के मालिक पुलकित से इसका झगड़ा हुआ था। अब 19 सितंबर का दिन आ गया। सुबह 11 बजे तक इस रिजॉर्ट के मालिक पुलकित आर्य पुलिस स्टेशन जाकर एक रिपोर्ट लिखवाता है। इसमें कारण बताता है कि 18 सितंबर की शाम तक ankita हमारे साथ थी। रात को वो अपने कमरे में सोने के लिए चली गई और सुबह में जब उसके शिफ्ट का टाइम हुआ तो वो अपने कमरे में नहीं थी। हमने कांटेक्ट करने की कोशिश भी की, लेकिन उसका फ़ोन बंद था। अभी तक उसका कुछ अता पता नहीं है। पुलिस ने रिपोर्ट तो रजिस्टर कर ली, लेकिन ये सिर्फ एक दिखावा था क्योंकि पुलिस ने इस पर कोई भी एक्शन नहीं लिया। 19 सितंबर की ही दोपहर के बाद पुलकित ankita के माता पिता को कॉल करता है और कहता है कि सुबह से ही ankita दिखाई नहीं दे रही। इतना सुनते ही ankita के माता पिता घबरा गए। इन्हें यकीन ही नहीं हो पा रहा था कि ऐसा कुछ हो गया। वैसे उत्तराखंड में ऐसे ऐसे पिछड़े गांव हैं जहां पर रोड तक नहीं है। इन्हें कई किलोमीटर चलकर पहाड़ उतरकर रोड पर आना पड़ता है। और तो और यहाँ पर बस की टाइमिंग भी फिक्स होती है। मुश्किल से एक या दो बस दिन भर में आती है। अगर एक बस छूट गई तो अगले दिन तक का इंतज़ार करना पड़ता था। ऐसे ही चलकर नहीं जा सकते क्योंकि रास्ते में जंगली जानवर भी घूमते हैं। इसी वजह से 20 सितंबर को ankita के माता पिता उसी वनंतरा रिजॉर्ट में जाते हैं। पुलकित उन्हें सारी बात बताता है कि उस दिन ऐसे ऐसे हुआ था। ankita का एक करीबी दोस्त था पुष्पदीप, जिससे अक्सर ankita अपनी सारी बातें शेयर किया करती थी। 14 और 15 तारीख को पुष्पदीप उस रिजॉर्ट में रुका हुआ था और 16 सितंबर को वो अपने घर जम्मू चला गया। 18 सितंबर की शाम से इसका फ़ोन भी ankita पर नहीं लग रहा था। तो जब इसे पता चला कि ankita के माता पिता उस रिजॉर्ट में ankita को ढूंढने के लिए आए हैं, तो इसने ankita के फादर से फ़ोन पर बात की और उनसे कहा कि 18 सितंबर की दोपहर को ankita ने इससे बातचीत की थी। वो बहुत गुस्से में थी और रो रही थी। पुष्पदीप ने उस दिन की सारी चैटिंग और वॉइस मैसेज ankita के फादर को सेंड कर दिए। इसके बाद 20 सितंबर को ही ankita के माता पिता और भाई पुलिस स्टेशन में गए, जहां पर पुलकित 18 सितंबर को गया था। पिता ने पुलिस से बात की और कहा कि मेरी बेटी 18 सितंबर की शाम से लापता है। दोपहर को उसने आखिरी बार एक दोस्त से बात की थी। उस समय वो गुस्से में थी क्योंकि पुलकित से उसका झगड़ा हुआ था। कहीं पुलकित ने ही उसे कुछ कर तो नहीं दिया, इसीलिए आप जल्द से जल्द एक्शन लीजिए और मेरी बेटी को ढूंढिए। अब क्योंकि ये रिजॉर्ट एक ताकतवर नेता विनोद आर्या के बेटे पुलकित आर्या का था, इसलिए पुलिस इस मामले को टाल रही थी और ankita के फैमिली को समझाने की कोशिश कर रही थी।
ankita की फैमिली पुलिस स्टेशन के कंपाउंड में खड़ी थी और पुलिस इनकी रिपोर्ट तक नहीं लिख रही थी, जिसके बाद इन लोगों ने हंगामा शुरू कर दिया, जिससे कुछ आसपास के लोग भी वहाँ पर इकट्ठा हो गए। तभी विनोद आर्य उस पुलिस स्टेशन में आए और उनके आते ही पुलिस वाले अपनी कुर्सी देने लगे, स्पेशल चाय मंगवाने लगे, उनका आदर सत्कार करने लगे। इधर दूसरी तरफ ankita के माँ बाप और भाई खड़े थे। उनकी बेटी दो दिन से लापता है, ये परेशान होकर पुलिस स्टेशन आए हैं, इन्हें पानी तक नहीं पूछा गया और सब इस नेता के आते ही उसके पीछे पीछे भागने लगे। ये सब लोकल लोगों के सामने हो रहा था। लोगों को ये देखकर बहुत गुस्सा आया। यहीं किसी जानकार ने कहा कि आप डीएम के पास जाइए। ankita के माँ बाप डीएम के पास जाकर सारी कहानी बताते हैं कि हमारी बेटी दो दिनों से लापता है। पुलिस के पास गए तो वो रिपोर्ट तक नहीं लिख रही है। वो कहते हैं कि हमें विनोद आर्य के बेटे पुलकित आर्य पर शक है कि उसने ही हमारी बेटी के साथ कुछ किया है। ये सारी बात सुनकर डीएम पुलिस को क्विक एक्शन लेने का ऑर्डर करते हैं। इसके बाद 22 सितंबर को ankita के माँ बाप दोबारा पुलिस स्टेशन जाकर रिपोर्ट लिखवाते हैं। ये केस इतना ज़्यादा सीरियस था कि 23 तारीख तक ये खबर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिसके बाद दिल्ली में इस पर हंगामा होना शुरू हो गया और मजबूरी में आकर उत्तराखंड पुलिस को एक्शन लेना पड़ गया। पुलकित आर्य के साथ साथ रिजॉर्ट के दो और स्टाफ अंकित गुप्ता और सौरभ को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया, जिसके बाद इनका इंटेरोगेशन शुरू हुआ। सख्ती से पूछताछ हुई तो 23 सितंबर की शाम तक तीनों ने एक्सेप्ट कर लिया कि 18 सितंबर को इन्होंने ankita का मर्डर कर दिया था। थोड़ी और सख्ती करने के बाद ये एक एक करके सच बताने लगे। 18 सितंबर की दोपहर ankita और पुलकित के बीच झगड़ा हुआ। ankita बहुत गुस्से में थी और रो रही थी। पुलकित ने सोचा कि इसका मूड ठीक करने के लिए ऋषिकेश घूमने चलते हैं। इसके बाद एक बाइक और एक स्कूटी पर चार लोग ankita bhandari, पुलकित आर्या, अंकित गुप्ता और सौरभ रिजॉर्ट से 8 किलोमीटर दूर चिल्ला नहर पर घूमने के लिए जाते हैं। तीनों लड़कों ने वहाँ पर खूब शराब पी। काफ़ी अंधेरा हो चुका था। ankita नहर के पास खड़ी थी। पुलकित ankita के पास आकर फिर से झगड़ा करने लगता है। इसके बाद गुस्से में आकर वो ankita को नहर में धक्का दे देता है। धक्का देने के बाद ये तीनों स्कूटी और बाइक से वापस रिजॉर्ट आ जाते हैं। पुलिस ने वहाँ का सीसीटीवी कैमरा भी चेक किया, जिसमें चार लोग रिजॉर्ट से निकलते हुए तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन सिर्फ तीन लोग ही रिजॉर्ट में वापस आ रहे हैं। किसी को इन पर शक ना हो, इसलिए 19 सितंबर को पुलकित पुलिस स्टेशन जाकर ankita की मिसिंग रिपोर्ट लिखवा देता है। इस साजिश में एक पटवारी भी शामिल था, जिसको भी बाद में सस्पेंड कर दिया गया। इसके बाद डाइवर्स को नहर में भेजा गया ताकि ankita को ढूंढ सके, लेकिन बदकिस्मती से उन्हें कुछ भी हाथ नहीं लगा। डैम के पानी को रोका गया ताकि पानी कम हो तो ढूंढने में आसानी होगी। 24 सितंबर को चिल्ला नहर से 8 किलोमीटर दूर एक पावर हाउस के पास ankita की लाश मिल गई। अगर लाश ना मिलती तो दोषियों को छोड़ना पड़ जाता, क्योंकि इनका अपराध साबित ही नहीं हो पाता। पॉलिटिशियन पावर की वजह से ही ये लोग आसानी से निकल जाते। माँ बाप ने लाश को देखकर कंफर्म कर दिया कि ये लाश ankita की ही है।
जम्मू के दोस्त पुष्पदीप ने ankita के फादर को जो वॉइस मैसेज और चैट भेजे थे, उनमें ankita बोल रही थी कि ये लोग मुझे समझते हैं कि मैं उस टाइप की लड़की हूँ, मुझे ये मेहमानों के कमरे में जाकर उनके साथ सोने के लिए कहते हैं, उन्हें एक्स्ट्रा सर्विस प्रोवाइड करने के लिए फोर्स कर रहे हैं, जिसके लिए ankita ने उन्हें साफ-साफ मना कर दिया कि वो ये सब काम कभी नहीं कर सकती। ankita को पता चल चुका था कि इस रिजॉर्ट में प्रोस्टिट्यूट का एक रैकेट चल रहा है।
रिजॉर्ट में लड़कियों के साथ बहुत घिनौनी हरकतें होती थी। वो लड़कियों को बहुत गंदी गंदी गालियाँ देता था। लड़कियाँ आती थी रिजॉर्ट से और रिजॉर्ट में तो मुझे एंट्री के लिए मना किया जाता था कि तुम इस इन लोगों की एंट्री नहीं करोगी। लड़, लड़का लड़कियाँ आते थे ज़्यादातर तो उनके साथ भी घुल मिल जाता था, स्विमिंग पूल में नहाता था उन लोगों के साथ और वगैरह ये सब नशे वगैरह ये सब करता था।
कहीं ये बात ankita किसी को बता ना दे, इसलिए इन तीनों ने मिलकर उसको मारने का प्लान बनाया और उसका मर्डर भी कर दिया था। पुलकित ने खुद कहा कि जब ये रिजॉर्ट शुरू हुआ तो कुछ खास नहीं चला, क्योंकि ये एक सुनसान इलाके में था और घने जंगलों से घिरा हुआ था, इसलिए पुलकित ने यहाँ पर प्रोस्टिट्यूट का धंधा शुरू कर दिया। लोकेशन भी ऐसी थी कि किसी को पता ना चल पाए और मोस्टली लोगों के साथ ऐसे ही होता है, जब वो सही रास्ते पर भी चलकर पैसे नहीं कमा पाते तो आखिर में आकर ऐसे लोग गलत रास्ते को ही चुनते हैं। 24 सितंबर को जब ये लाश मिली तो पुलिस वाले जो अपराधी के पिता की मेहमान नवाजी कर रहे थे और ankita की रिपोर्ट तक नहीं लिख रहे थे, वो खुद रिजॉर्ट गए और वहाँ पर बुलडोज़र चलवा दिया। रिपोर्ट में जो सभी प्रोस्टिट्यूट रैकेट से रिलेटेड था वो सब कुछ तहस नहस हो गया। पुलिस ने ये बिना किसी जांच पड़ताल के, बिना रिजॉर्ट की तलाशी लिए कर दिया था। इनका कहना था कि ये रिजॉर्ट इलीगल कंस्ट्रक्शन था। अगर ऐसा था तो ankita से पहले भी 4 सालों से रिजॉर्ट चल रहा था, तब इन्हें ऐसा ख्याल क्यों नहीं आया?
हाँ, जो ये सरकार ने जो वनंतरा रिजॉर्ट की तोड़ फोड़ किया, ये क्यों किया? क्योंकि वहाँ तो अनेक सबूत मिलते हैं वहाँ से। तो एक तो ये मेरी मांग है। तो दूसरी मांग है कि लड़की का देह संस्कार तभी होगा जब लड़की का पोस्टमार्टम रिपोर्ट, पूरी फाइनल रिपोर्ट मिले।
इससे ये भी क्लियर हो गया था कि पुलिस वाले भी पुलकित को बचाने के लिए अपना पूरा पूरा साथ दे रहे हैं और फिलहाल ये केस अभी भी कोर्ट में चल रहा है। इस पूरे केस में एक बात तो क्लियर होती है कि हमारे देश में देखा जाए तो आज भी सिर्फ पैसे और पावर वालों की ही चलती है। अगर किसी इंसान के पास पैसा नहीं है तो वो इस बात को दिमाग से निकाल दे कि उसे कभी ज़िंदगी में न्याय मिल सकता है। अगर हम कुछ चुनिंदा केसेस को हटा भी दे तो आज तक शायद किसी भी गरीब इंसान को न्याय मिला ही नहीं है, जो हमारे करप्ट सिस्टम को शो करता है। आपके क्या ओपिनियन है इस पूरे केस को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में किसी नए केस के साथ।